इस वक्त के बड़ी और बेहद एहम ख़बर एन भारत परमेटी से आ रही है जहाँ पर प्रवासी मर्जदूरों से वसूली का खेल शुरू हो चुका है पांच-पांच रुपए में होम कोरिंटाइन का फॉर्म इन लोगों को बेचा जाना शुरू किया जा चुका है चैक-प सेंटर के बाहर प्रवेट दुकानों पर ये फॉर्म बेचा जा रहा है और जास सेंटरों पर जो लाइन है वो बहुत लबी-लबी लाइन लगी हुई है ना तो ये लोग शोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रख रहे हैं और ना ही कोरोना से बच्चने के लिए कोई भी उपाय करते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन हरानी की बात ये है कि अब एठी में होम कोरेंटाइन का फॉर्म पांच पांच रुपए में बेचा जा रहा है और वो भी चैक अप सेंटर के बाहर प्राइविट दुकानों पर ये फॉर्म एन गरीब बेबस बेसाहरा मज़दूरों को मिल रहा है वो मज़दूर जो हजारों हजार किलोमेटर की यात्रा करके अपने घरों तक पहुंचे हैं अपने जिले तक पहुंचे हैं आप उन्हें अपने जिले में भी इस तरीके की तस्वीरों को देखना होगा जहाँ पर उन्हें पांच रुपए में होम कोरेंटाइन का फॉर्म लेना होगा उसके बाद उस फॉर्म को भरना होगा और उस फॉर्म को पाने के लिए भी घंटों की जद्दो जहद करने होगी भीड में खड़ा रहना होगा शोशल डिस्टैंसिंग को भूल जाना होगा ये समझने की जरूरत है कि जब कोरोना महामारी का दौर चल रहा है तो फिर इस तरीके के जब तस्वीन सामने आएंगी लॉक्डाउन के अलावा तो फिर सोचने अब सोचना पड़ेगा कि वाकई हम लोग कोरोना के पास जा रहे हैं या फिर हम कोरोना से बचने की कोशिश कर रहे हैं फिलहार ये बेहुद एहम और बड़ी खबर जहांपर बच्चे महिलाएं परिवार सभी लोगों को कॉरिंटीन करने के नाम पर पांच पांच रुपए में फॉर्म बिचा जा रहा है और ये वो लोग हैं जो हजारों किलोमेटर की यात रकर करके अपने शेहरों तक पहु दवस्थाओं कामबार लगा है ये लोग जिन लोगों ने पांच पांच रुपए में क्वरिंटाइन का फॉर्म लिया और लोगों ने हम से बात के बात दुका ने फुली है वहां है खानरा जाके और लोगों को परीशदी में पांच पर रहा जा davon नहीं कितने बूल को च्परिंश देखार यह नआ factor एका यहीं तो पर यहां पर जागा तो फाम नहीं एदर बाद दुपाने पुलीacity वहां से जा कर फाम लेना बड़ा मौन कि दुने रदू नंद बाच्रुपए का खाद हम दूए उए गुर्काट